जब तक यहाँ ज्योतिषकार दूसरों का भविष्य बताते थे, लेकिन शिवराज सरकार में एक ऐसे मंत्री हैं जो कि ज्योतिषकारों से दो कदम आगे निकल गए हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं कृषि मंत्री कमल पटेल की, जो इन दिनों लोगों को अवतारी पुरुष घोषित करने का तामिल हासिल कर चुके हैं। कृषि मंत्री कमल पटेल कुछ रोज पहले सीएम शिवराज सिंह चौहान की तुलना टंटिया मामा भील से किया करते थे, लेकिन कृषि मंत्री कमल पटेल अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तुलना भगवान राम से की है। मंत्री कमल पटेल ने तर्क देते हुए कहा कि भगवान राम ने जिस तरह से रावण के अत्याचार से धरती को मुक्त किया, कृष्ण जैसे लोक को कंस के अत्याचार से मुक्ति दिलाई, ठीक उसी तरह से कांग्रेस के अत्याचार से पीएम नरेंद्र मोदी से लोगों को मुक्ति।
आपका एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तुलना जो है भगवान से कर रहे हैं, क्या है पूरा मामला?
देखिए, इस देश पर दुनिया में जितने भी देश है वो भारत जो है वो पुण्य भूमि है। और भारत पे जब जब भी कोई संकट आया है, अनाचार बढ़ा है, अत्याचार बढ़ा, तो हमारे यहाँ धर्म में कहा गया है, संस्कृति में, कि किसी न किसी ने भगवान ने मनुष्य के रूप में अवतार लिया है। और देखिए, भगवान श्री राम मनुष्य रूप में अवतार लेकर ही भगवान बने। रावण का अंत किया, राक्षसों का अंत करके और लोगों को, आम जनता को सुरक्षित करके राम राज्य की स्थापना की, राम राज्य दिया, इसलिए वो भगवान कहलाए, मर्यादा पुरुषोत्तम। जब कंस के अत्याचार बढ़े तो भगवान श्री कृष्ण ने जन्म लिया। उस समय भी अत्याचारियों का अंत करके भगवान श्री कृष्ण ने आम जनता को राहत दी। इसी प्रकार जब कांग्रेस के अत्याचार बढ़े, भ्रष्टाचार बढ़ा और पूरी देश की संस्कृति को नष्ट भ्रष्ट किया गया, चारों तरफ निराशा का वातावरण रहा, भ्रष्टाचार, अनाचार, जातिवाद, ऊंच नीच सब, उसको समाप्त करने के लिए नरेंद्र मोदी जी का जन्म हुआ।
तो सुना आपने, कृषि मंत्री कमल पटेल ने बाकायदा तर्क देते हुए बताया कि मोदी कैसे भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम है। कृषि मंत्री कमल पटेल के इस बयान पर कांग्रेस ने राजनीतिक प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि भाजपा अब राजनीतिक पार्टी नहीं बल्कि चाटुकारों की एक फौज बनती जा रही है। भाजपा सभी नेता इन दिनों केंद्र सरकार में अपना नंबर बढ़ाने में लगे हुए हैं। कांग्रेस ने कहा कि बीजेपी के लिए भगवान राम सत्ता प्राप्ति के एक माध्यम हो सकते हैं, लेकिन भगवान किसी भी शर्त पर नहीं। मोदी की तुलना भगवान राम से करने का मतलब सूरज को दिया दिखाने जैसा है।
सर, कमल पटेल ने मोदी को राम का अवतार बताया है।
भारतीय जनता पार्टी इन दिनों एक राजनीतिक दल नहीं, चाटुकारों की फौज बनती जा रही है।
अब माननीय कमल पटेल जी जो मध्य प्रदेश शासन के मंत्री हैं, उन्हें नरेंद्र मोदी भगवान राम के रूप में दिखाई दे रहे हैं। शायद वे भूल गए हैं कि राम उनकी सरकार बनाने का माध्यम हो सकते हैं, उनकी राजनीतिक और आर्थिक ताकत बनाने का माध्यम हो सकते हैं, मगर राम की तुलना में नरेंद्र मोदी अवतार नहीं हो सकते हैं। राम राम है, मर्यादा पुरुषोत्तम राम है। उनकी तुलना यदि वो नरेंद्र मोदी से करते हैं तो मैं चाहता हूं कि यह भ्रम उन्हें बना रहे और उसका फैसला भगवान राम ही करेंगे।
इससे पहले भी तो उन्होंने शिवराज जी को टंटिया मामा का अवतार बता दिया था।
टंटिया मामा का अवतार बताया था, उसके बाद आदिवासियों पर अत्याचार और बढ़ गए हैं। टंटिया मामा के अवतार के राज में ही 5 दिन पहले नेमावर में जिस आदिवासी बालिका के पूरे परिवार की हत्या कर दी थी, वो अकेली बच्ची बची हुई थी, उसको न्याय यात्रा निकालने नहीं दी, उसको गिरफ्तार कर लिया, उसको मुख्यमंत्री जी ने मिलने का टाइम नहीं दिया, उसको हमारे आदिवासी राज्यपाल जी ने मिलने का टाइम नहीं दिया। तो मैं चाहता हूं कि ऐसे टंटिया मामा के अवतार पैदा होते रहें तो कम से कम आदिवासी भाइयों की हमारी आंखें खुली रहेंगी।
भोपाल से उमेश यादव की रिपोर्ट।